इंडिया की YouTube चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे Heavy Duty Wheelchair के बारे में तो यह देख सकते हैं आप Heavy Duty Wheelchair Deluxe Heavy Duty Wheelchair इसमें Handrest detachable है इसका अब देख सकते हैं Seat cushion भी रिमूव हो जाता है और इसकी seat width जो है 20 इंच है 20 इंच का इसका seat width है स्टाइप का इसमें rear mag wheel है heavy duty mag wheel इसमें heavy duty 8 इंच front wheel है आप देख सकते हैं यह heavy duty wheel है यह wheelchair 120 kg तक weight bear कर सकती है और देख सकते हैं आप जो जिनकी extra size या our size person जो होते है उनके लिए specially designed की गई है यह wheelchair इसमें hand brake भी आप देख सकते हैं यह brake दिया गया है इसके footrest भी detach होते हैं तो मैं अब आपको इसको fold करके बताता हूँ इस type से आपको इसके footrest fold करने रहेंगे इसका cushion आप remove भी कर सकते हैं इस type से fold हो जाता है इस type से इसके footrest remove कर सकते हैं अब देख सकते हैं यह folding position में heavy duty wheelchair deluxe अब मैं इसको open करके बताता हूँ इस type से आप इसको open कर सकते हैं इस type से आपको इसका footrest लगाना रहेगा देख सकते हैं आप इस type से footrest लगा सकते हैं इसका ये cushion जो है इसमें double cushion है ये cushion भी बहुत ही comfortable है इसका अच्छा कासा इसमें cushion है comfortable है और ये rixin का cushion है और इसके उपर ये cover दिया गया है तो इसमें double seat है इसमें भी बहुत ही अच्छा cushion है और handrest इसका detach होता है इस type से आप bed वगेरा पे shift होने के लिए इसका handrest आप detach कर सकते हैं और पीछे इसका handrest fold भी होई जाता है इस type से और इसमें रेम पे चलने के लिए tripper दिये गए हैं या आप देख सकते हैं रेम पगेरा पे आप easily इसको चला सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो like, comment, share जरूर करें और इस wheelchair को online purchase करने के लिए हमारी website www.wilchairindia.com जरूर विजिट करें हमारे वीडियो के description में भी इस product का link मिल जाएगा तो आप वहाँ से भी इसको directly purchase कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों हमारे चैनल को subscribe जरूर करें और हमारे न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें